हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू डिप्लोमा विट सोनू जैसे कि आप लोग देख रहाँगे आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कॉज़िज ओफ ट्रैफिक अक्सीडेंट जो ट्रैफिक तो देखिए फिरेंट सबसर्ट ले चुंच होता है यह होता है डिस्ट्रेक्ट ड्राइविंग करते रहते हैं तो क्या होता है कि ड्राइविंग करते समय डी Cert हो है जैसे कभी आप लोग भी रूल रेगूलेसंट जानते होगी कि की चलता है है यहां पे ब म्हों छण कर encontramos फोन का इस्तमाल कर रहे है तो जब फोन का इस्तमाल कर रही है जो klier सर शक्मार वसकता है इसी तो यहां पर लिखा हुआ रहता है do not use mobile phone in driving ठीक है तो यह सब सब फास्ट रीजन हो गया जो कि है distracted in driving किसी बज़ा से जैसे mobile phone ही नहीं है जो आपको distract कर सकता है कुछ और भी रीजन हो सकता है जो आपको distract कर सकता है on the on going driving पे ठीक है distracted driving includes driving while using a cell phone जब हम लोग cell phone के इस्तमाल करते हैं तब हम लोग distract हो सकते हैं या board electronics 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 item and gps it also include eating and drinking and applying makeup personal grooming या reading and anything else that takes your eyes off the road तो देखिए distraction से नहीं होता है cell phone से नहीं होता है distraction चाहे तो आपको हो सकता है कोई board electronics item से या gps के दो आरा या क्या कि आप कुछ जैसे खाना पीना अगर आप गारी चलाते हैं समय ही खाने लगें तो क्या हो सकता है क्या हो सकता है या अगर आप कोई लिकवायर जैसे कोई वाइन वगएर अगर आप पी लेते हैं तो उससे distraction हो सकता है यानि कोई भी ऐसा चीज जिससे आपको road से आपकी नजर को हटा दे यानि आपके जो आख को हटा दे अपका distraction में आता है तो इसका solution क्या है कि turn your cell phone off and keep your eyes on the road at all times अपना cell phone को off कर दिजिए on going driving पर और अपना पूरा focus क्या किजिए कि road पर रखिए और अपना safe driving किजिए तो यह first reason था जो कि था distracted in driving इसके बाद आता है तो यह है intoxicated ठीक है drunk driving जो पीने के बाद अगर कोई drive करते हैं तो उनका अलग problem हो जाता है while stoned are high or driving while and prescription medicine can all to serious or fatal injuries the solution do not driving intoxicated ever call a cab or call a friend or call a Uber or call just stay home तो देखिए अगर intoxicated intoxicated wine से भी हो सकता है या कोई another type के medicine जो drug conducted medicine ज्यादा तर आते हैं जैसा कि देखिए गाए अगर आपको सर्दी खासी या कफ problem होता है तो उसमें लिखा रहता है included drugs तो अगर आप दवाई अगर लेते हैं तो उससे क्या होता है कि उसमें drug का थोड़ा बहुत मात्रा रहता है कुछ percentage में जिससे आपको अगर आप बहुत ज़्यादा अगर एम जी का पावर का अगर आप दवाई खाते हैं तो आपको डॉक्टर भी सलाहत देता होंगे कि कुदेरी आराम किजेगा उसका बात कहीं चाहिएगा तो इसके पीछे रिजन क्या होता है इसके पीछे यही रिजन है कि उसमें जो drug का मात्रा है जिससे आपको intoxicated हो कर देगा तो उससे आपको driving में problem हो सकता है आप कहीं भी चकर खाके गिर सकते हैं यह साब सुनते होंगे ठीक है को सराब पीए हुए था या दवाई खाया गिर गया तो इसके पीछे क्या रिजन हो तो ड्राइक का मात्रा होता है थोड़ा बहुत तो जिससे problem होता है यह तो बात हुए intoxicated का जो है second point इसके बाद third point इसमें क्या होता है intoxicated में आप इसका solution यही है कि prevention भी साथ-साथ यही solution जो है prevention का ही बता दे रहे हैं prevention भी फिर थोड़ा सा next point में हम लोग थोड़ा भूत उसको कर लेंगे लेकिन साथ में prevention भी हम आपको बताते चल रहे हैं जह चल तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं लिजे ठीक है तो इसका जो solution driving driving simply अगर बात बोलें तो अगर आपको थकान है थकान मतलब simply समझे कि अगर आपको जो नींद है अगर आप पूरा नहीं कर पाएं तो आपको हमेशा क्या ड्रॉजी driving step में आते रहेगा मतलब कभी-कभी आप समयते होंगे कि अंगल आई जिसको बोलते हैं या उंघाई बो सकता है तो ड्रॉजी driving भी हम लोगों को नहीं करना चाहिए driving while sleeping impacts sleeping impacts हम आगे ही बोलें कि जब नीन पुरा नहीं होता है तो उस समय यह आता है उंगाई उसमें आपको problem हो सकता है इंपक्स reaction time and interference with critical thinking तो जब आपको यह step में जब आते रहेगा ड्रॉजी टैप जब reaction आते रहे हैंगे तो आपका reaction कुछ अलग होगा और जो भी आपका critical thinking होगा वह अलग हो जाता है it also increase the risk of falling asleep and losing complete control of your vehicles यह आपका देखिए कि इस से क्या होता है क्यों गाई जब आता है तो आपको पता ही होगा कि नींद आता है तो जब नींद आप नींद भी हो सकते हैं कि आप सो जाए है तो गाड़ी चलाते हुए वक्त तो सो जाएंगे तो उससे आपको control भेकिल से हट जागा जिससे आपका accident हो सकता है तो देखिए यह तो अभी जैसा कि भार इंडिया में नहीं अभी उतना ज्यादा लांच होगा है अगर आप विदेश के बारे में जानते होंगे तो foreign country म यलोन मस्क एक हैं यलोन मस्क बारे में कुछ-कुछ आदमी सुने होंगे नाम कुछ-कुछ एस्टूडेन नाम सुने होंगे यलोन मस्क क्या कि Auto driving mode पर टर निकालते हैं ज्यादातर वो future के लिए बर्क करते रहते हैं Auto driving mode पर कार निकाले हैं बहुत सारा टेसला एक उसमें ट बदल लेता है अगर सामने कोई अब्जेक्ट होगा तो अपना साइट देता है यह सब चीज वह अपना चलाते रहेगा गाड़ी से कोई दिकत आपको नहीं होगे तो बात हुए ड्रोजिंग पोश्टेट स्पीड लिमिट अनि इंग्नोरिंग स्पीड चांसेज का रिजल्ट इन लॉस अफ वहेक्यल कंट्रोल एंद स्लोवर स्टॉपिंग अबिलिटी एंड इन इडिक्वेट ताइम तो अज़ेस्ट चेंजिंग ट्राफिक रोड कंडिशन देखिए इसमें क्या होत है कि इतना मिनिमम बवर अगर आप जाते हैं तो सब्च किया हुआ रहता है कि कुछ लोकल यरिया तो आपको लिखा हुए रहेगा 30 किलमेटर पार आवर तो वह लिमिट लिखा हुए कि लोकल अरिया वहां पर रोड पर आदमी वेगराव चलते रहते हैं तो जिससे क्या हो बहुत ज्यादा टाम लग जागा जिसना अक्सिडेंट उने का ज्यादा संभाव ना हो जाता है यह सपीडिंग भी कॉजज ऑफ आक्सिडेंट में आता है फिर अग्रेसिट ड्राइविंग अग्रेसिट ड्राइविंग में तो सिंपली समझे है कि हम आगे ही आपको बोलें ब्रत करें तो ब्रत को इस टैब में जो ढ़ाई जैसा कि यहां पर जोग देख रहा होगे कोई भी गाड़ी अगर क्रॉस होता है किसी को धखिए गां को पीछे बौले गाड़ी को देखिएगा अच्छा सच चलो या इसे उसको अभीज कर सकता है तो इस step में तो driving angularly या changing lenses erratically tailgating and similarly aggressive behavior place everyone on the road at risk तो देखिए अगर आप उस step में गाड़ी चलाते हैं तो चीतना भी गाड़ी गाड़ी हो कि सभी को आप risk में डार रहे हैं इसका solution क्या है कि take a deep breath, give the person in front of you some room and practice some patience इस step में अगर आप जैसे आप आंगे अर्ली मतलब आप गुसा में या उस step में आगर आपको feeling आ रहा है तो आप क्या करें कि लंबी सांस ले और क्या कि किसी कोई आदमी के सामने कड़ा हो जाए या किसी room में चले जाए और अपना patience को practice करें अपना गुसे को control करें अंगे अली driving ना करें running red light stop signs देखिए इसमें क्या होता कि अगर आप red light को नहीं ध्यान देते हैं stop signs को नहीं ध्यान देते हैं तो accident का chances जादा हो जाता है ठीक है इसमें क्या होता blazing through an intersection without pause is risky and often result in side impact accident तो देखिए जो भी अगर intersection पर आप cross करें intersection में तो समझेंगे होंगे इतना दिन तक हम लोग highway पढ़ें और transportation पढ़ें intersection step में ठीक है चौरहा बोल सकते हैं intersection बहुत परकार को होता है मेली हम में आपको यहां सिर्फ यह four lines वाला जहीं बता दे रहें ठीक है तो इस step में रहा तो वहां पर आगर आप light को नहीं ध्यान देते हैं तो side impact होता है जिससे आपको problem हो सकता है वहां पर accident हो सकता है जिसका solution क्या है कि a stop for a full two second and two and at a stop sign come to full stop when possible on yellow and never run red light देखिए रूख जाए थोड़ दर समय दिजिया और जब red light से yellow light convert होता भी आप वहां से चलिये red light पे कभी भी ना चले failing to check before switching lens देखिए failing to check before switching lens देखिए failing to check before switching lens जब lens switch करता है मतलब एक lens दूसरे lens के तरफ अगर देखिए changing lens without first ensuring your path is clear a good way to side sweep another vehicle this is among the top causes of fighter motorcycle accident देखिए lane change करना मतलब एक साथ से एक दूसरे साथ चले जाना तो इसमें क्या होता है कि कभी कभी path changing में problem होता है जिससे accident हो जाता है side swipe another vehicle को अगर हम लोग अपने lane का अनुसार उसको अगर change करते हैं तो इसमें क्या problem होता है और ज्यादतर accident हो जाता है this is among the top यह top causes होते हैं motorcycle accident में इसका solution यह है कि check your mirrors check over your soldier and always signal your intent देखिए हमेशा देखिए कि अब front mirror लगा हुआ और होता ही यह जैसे आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर motor cycle में आप देख रहोंगे हैं front mirror जैसे यहाँ प्लगा हुआ है एक step में है इधर रोला तो तूट फूट गया है ठीक है accident हुआ जो चलते हो तूट फूट गया ठीक है तो इस step mirror क्यों दिया हुआ रहता है क्योंकि आप back side में अपना ध्यान देते रहें अगर आप अपना lane क को change कर रहे हैं तो back side में ध्यान दीजिए कि दूसरे साथ से गाड़ी आ रही है कि ना रही है ठीक है इस चलते हैं पर मीरा दिया हुआ रहता है और indicators का हमें इसा ध्यान रखें जो यहाँ पर indicators पीछे में दिया हुआ भी रहता है यहाँ पर देख रहे होंगे यह वाला indicator है इस step में आप indicator को जला करें हुआ तो जिससे क्या होगा क्या आपको accident का chances कम हो जागा ignoring construction zones अगर जो भी construction zone है तो अगर उसको हम लोग ignore करके चलेंगे तो accident का chances बढ़ जागा क्योंकि वहाँ पर construction area वहाँ पर accident का ज्यादा chances होगा failure to slow in posted speed and exercise in construction zones can result in fatal accidents with construction बारकर and loss of vehicle control तो देखिए अगर construction जहां हो रहा है तो उसमें अगर आप अपना स्लोग से नहीं चलते हैं तो speed control आपको नहीं होगा जिससे accident हो जागा vehicle control नहीं हो पाएगा इसको solution यह है कि obey करें हम लोग all posted sign जेतना sign वहाँ पर दिया हुआ रहता है देखिए यहाँ पर जैसे sign दिया हुआ इस बनाने के कोशिस करते हैं फ्रेब कि इस step में काविशन science का दिया हुआ रहता है जो खत्रावाला sign रहता है ठीक है तो खत्रावाला sign रेडर से हमेशा बना हुआ रहेगा ते इस step में अगर sign रहा तो ठीक से तो बना नहीं है लेकिन समझ आईये अप लोग जब जब डेंजरस साइन दिया हुआ रहेगा या कंस्ट्रक्शन साइटी स्टप में कोई एक बरकर काम करते रहे कोई एक बर्गर गाम करते रहे, इस step में 사ziट यहाँ पर बनाया जाता है, construction sign दिया जाता है, तो उस step में आप अपना science को ध्यान देकर ही चलाएं फिर पूर बेदर कंडिशन पूर बेदर कंडिशन भी एक बहुत ही इंपोर्टन रोल होता है causes of accident में जैसा कि देखिए बारिस के कभी मौसम हो अगर आप वाइपर का उप्योग ना करें बारिस का मौसम हो और आप कार चला रहे हैं और वाइपर का इस्तमाल ना करें अगर रेनिंग सीजन है तो प्रॉलम हो सकता है हम लोगों को ठीक से बलारी में दिखने से क्या होगा कि एक्सिडेंट का बढ़ जागा तो पूर बेदर कंडिशन भी इंपोर्टन रोल अदा करता है causes of accident में रिए असनुव आई समागे हैं बता दिया है और अधर कंडिशन कर में रोड़ेवेश लिक ड्रेंजरस फोर एवरीवन ओन दें जो भी वहां पर हैं सभी के लिए ड्रेंजरस करता है तो इसका सोलेशन यही है कि ड्राइब सुलोली इन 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 सिलिमेंट वेदर गीव द परस अगे में हैं तो उसको एक्ष्ट्रा स्पेस दें कि ताकि वह अच्छे से ट्रवल कर सकें और लाओ फूर फूर फिट्विटिन टु थर्टी मिनट एक्ष्ट्रा प्रवल टाइम तो गेट यूर डिस्टिनेशन पंदर सब बीस मिनट ज्यादा समय लगाएं अपने और ट्राफिक एंक्रिजेज रिस्क फोर रोन S deviation इसका सउलुशन क्या है कि जब ट्राफिक ज्यादा होता तो ओहां पर भी ज्यादे तर चांसे जो दाता है अक्सिडेंट का जिसका सोलूसन यह है कि हम लोग ट्राफिक साइन को हमेशा फॉलो करें पे अटेंशन करें रोड पे और विवाइट करें ड्रक्स अलकोहल जो भी हम लोग बोलें थे सब्स्टांस को प्योग ना करें एंड टी रिपल चेक बिफोर स्वीचिंग लेंज और लेंज को चेंज करने से पहले तीन बार कम से कम चेक कर लें ताकि अक्सिडेंट का पीक ट्राइबल टाइम हम लोगों को लग सके कि कोई भी अक्सिडेंट ना हो वी कन हेल्प वी कन हेल कैसे देखिए कि sadly even the safest and most responsible driver may not be able to avoid an accident caused by someone who can't be bothered to drive nicely देखिए sadly यह मतलब safest और कोई एक परसन है जो ड्राइबर है अगर वो अपने आप में सही है लेकिन दुसरे के गलती कोई बजा से उसको भी अक्सिडेंट हो जाता है तो यह भी एक प्रॉब्लम आली चीज है इसके लिए फोकस अमने को नहीं करना है तो देखिए मतलब अगर आपका गलती नहीं है दूसरे जो ड्राइबर है उनके बजा से कोई अक्सिडेंट हो जाता है तो इसके लिए आप दूसरा जो ड्राइबर है और अगर रिस्पोंसिबल है तो आपको कुछ कुछ कांट्री में या इंडिया में भी हेल्प मिल सकता है कोई वहाँ पर प्लिस कंप्लेंट कर सकते हैं या कोई भी अनदर टाइप का इंजियो टाइप आपको हिल्प कर सकता है यह तो बात हुआ कि हम लोग का कौज़ ऑफ अक्सिडेंट क्या है और उस थोड़ा बहुत और नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं प्रिवेंशन के बारे में तो जैसा कि देख रहा हूंगे प्रिवेंशन के बारे में हम लोग और नेक्स्ट पॉइंट कुछ कुछ पॉइंट के बारे में जैसा कि बात कियें कि और भी पॉइंट के बारे में चर ट्राफिक सिस्टम हो ठीक से बर करें, सेकंड़ी प्रिवेंचन है, प्री ट्रॉमा केर, कोई भी अगर किसो को, ट्रॉमा केर मतलो कोई बीमारी मारी है, तो उसको बारे में आप इलाज करके ही जाएं, जैसे अंग्याली अग्रेसिव के बारे में हम बोलें थे, तो उसके लि मीनी ऑस्पिंटल मेनी उहां पर मायक्रो फिन भी दिया जाता है हईवे में पहले ज्यादा तर हईवेग मायक्रो फोन दिया पर फोन बगरा कर यूज करने के लिए दिया हुआ रहता था था ताकि यूज कर बारे में तो आईए एक बार हम लोग syllabus को फिर से दख लेते हैं फिर पूरे अच्छे तरह से आगे बात करें तो जैसा कि हम लोग बात कर रहें तो फ्रेंट कि हम लोग human resource management HRM जो चैप्टर है उनिट 4 में हम लोग कर रहें थे इनिट 4 में हम लोग आज पढ़े हैं सेफटी management के बारे में सेफटी management में causes of accident or safety precautions के बारे में पढ़ लिए ठीक है इसके बाद जो भी next lecture हम लोग करेंगे तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे कि प्रदक्शन तो फाक्ट्री एक्ट, एसाय एक्ट, बर्कमान कॉंपर्सेशन एक्ट और इंडस्ट्रियल दिस्प्यूक तब यह सभी एक्ट हम लोग नेक्ट लेक्टर में कर लेंगे और फ्रय एक्ट लेस्ट जाल ले लागा तो एक्ट